डाक टाइम्स नूज शच्च कसाथ जहां खबरों का सिलसला चलता ने दहेगा नमस्कार डाक टाइम्स नूज सच कसाथ ही मैं आपका स्वाकत है मैं हूँ आपके साथ हार के तर पाथी यूपी के जिन पर गोरकपूर, गोरकपूर महस्वा का बहुत पर आगाज हो रहा है, इस महस्वा में एक से एक बालीबूर की मशूर कलाकार भाग ले रहा है, गोरकपूर महस्वा में होने वालीबूर प्रस्तियान लोगों को खुब लुगाएंगी इस बार बालीबूर गायकों की भी धों मचाने के लिए सोनुनी गम, अलका यागनिक, अनुराधा पॉडवाल, राजु सिर्वास्तो, साहित कई कलाकार मंच की सोभा बढ़ाएंगे 11-13 जनुरी तक चलने वाले गोरखपूर मौस्वा में 11 जनुरी को गोरखपूर के शांसद और मेगा इस्टार रवी किशन एक अलग अंदाज में नजर आने माले हैं वो गोरखपूर की जंता के समक्र का पाठ परस्तूत करने वाले हैं और इस बार rs बार और लोकल कला कारों कमेंबदे के लिए मुक्र मंतिरी आवरी कमें फिए परकार कंःकरम केुलावां है जो परेटन मंत्री उद्घाटन तो सियम समापन करेंगे बाहरी कलाकारों के साथ अस्थानी कलाकारों को तरजीह दी गई है शोनु निगम अलकायागिनिक अनुराधा पोडवाल राजु सिर्वास्तो भरत सर्मा ब्यास जैसे नामी कलाकार भी अपनी प्रस्तुती करेंगे वहीं इस मौस्तों में आ रहा है कलाकारों का बाबा गुरखनात की धर्ती पर आने वाले सभी कलाकारों को स्थान सद्रवी किसन ने बढ़ाय दी है और परसन नताज़ताई है डार्क टाइमस निउज के लिए गुरखफुर से हर्शंकर गुपता की रिपोर्ट गुरखफुर आ रहा हूं तेरा जनवरी 2020 को आप लोगे बीच में मेरा अतना अच्छा प्यार भरा करियर रहा है और आप लोगे साथ में शेयर करने में मुझे बहुत मज़ाएगा और बाबा गुरखनात्ची का आश्रवात पाने में मज़ाएगा जल्दी मिलते हम लोग तेरा जनवरी 2020 को गुरखपुर महटसो में हाई फ्रेंड्स नमस्कार मैं हूँ राजू शिवास्तो मैं आरो गुरखपुर गुरखपुर महटसो में 12 जनवरी की शाम आपको हसाने आपको इंटर्टेन करने शाम को मज़धार बनाने के लिए तो बस मिलेंगे जल्दी तीन यार आप मैं और कॉमेड़ी नमस्कार गुरखपुर वासियोग नए वर्ष के आप सभी को बहुत बहुत शुप काम नहीं मैं नेहा दाना जी कठक डान सर मिसिस इंडिया 2016 मिसिस येरिवर्स 2017 आ रही हूँ आपके शहर गुरखपुर में अपने कठक मिर्टे की प्रस्तिती लेकर उम्मीद रखती हूँ आपको मिर्टे जरूर पसंद आएका तो मिलते हैं आपके शहर गुरखपुर में 11 जैनवरी 2020 को शाम 6 बजे उम्मीद रखती हूँ कि आप मेरी प्रस्तिती के लिए जरूर पस्तित होंगे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्का जहां खबरों का सिलसिला चलता है कहेगा